जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम उपस्थित हुए हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में NPA की। लास्ट क्लास में हमारी NPA जो हुई थी उसमें हम लोगों ने सामान्यतः NPA क्या होता है, कैसे ये क्रिएट हो जाता है, कैसे ये समस्या क्रिएट कर रहा है indian economy के लिए, और किस किस सेक्टर में, जैसे एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया या क्रेडिट कार्ड के लिए हो गया या सिविलियन के द्वारा या बिजनेसमैन के द्वारा, इस सारी चीज़ों पर हमने विस्तार से चर्चा की थी। और इसकी जो तीन श्रेणियाँ बताई थी मैंने, एक सब स्टैंडर्ड और एक डाउटफुल, एक लॉस एसेट जो थी, इसके बारे में बहुत डिटेल से हमने कि कैसे कौन सा श्रेणी एक साल तक रहेगा, फिर कौन सा श्रेणी चौबीस मंथ अर्थात दूसरे साल तक, फिर कौन सी श्रेणी तीसरे साल तक रहती है, बहुत विस्तार से चर्चा भी की थी। और indian economy पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, साथ ही बैंक पर क्या इम्पैक्ट पड़ता है और प्लस क्यों ये क्रिएट हो रहा है, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था राजनीतिक लाभ, कर्ज माफ़ी का था, या जिस भी तरीके से सारे डिटेल्स हमने कल की क्लास में पढ़ी थी। और जो मित्र अभी नए जुड़े हों प्लीज़ वो पहले मेरी NPA वाली क्लास देख लें पहले, क्योंकि ये NPA ओरिएंटेड ये दूसरी क्लास है और NPA बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो चुका है धीरे धीरे। जिस तरीके से लगातार ये भगोड़े वाली कंडीशन आ रही है, जो बिल पास हुआ है भगोड़े का कि पैसे लेके चले जाना, या बहुत सारे लोग लोन नहीं चुका पाते हैं, चाहे फिर वो ग्लोबल लेवल पे कोई मंदी आ गई हो या हमारे डोमेस्टिक पॉलिसी में कोई फॉल्ट हो या किसी भी और वजह से, तो इसलिए NPA को समझना बहुत ज़रूरी हो गया है। और इसकी मैं बहुत ही व्याख्या आराम से कर रहा हूँ सरल शब्दों में, उम्मीद करता हूँ आप सभी को पसंद भी आती होगी। और आज हम पढ़ेंगे दूसरी क्लास। मैंने यहाँ पे कुछ शब्दावलियाँ लिखी हैं जिसको मैं आपको बताना चाहूँगा। और अक्सर आप न्यूज़पेपर में सबसे अधिक इंपॉर्टेंट अगर आप सुनते होंगे तो वो एक ये शब्दावली होगी जिसका नाम होगा Write-off. क्या नाम मैंने बताया? Write-off एसेट बताया है। और एक है stressed assets. कभी-कभी सामान्यतः ये रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट नाम की टर्म्स आती रहती है, जैसे द हिंदू में या बिजनेस स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर में आप इसको सुनते भी होंगे। इवन कि जब आपके अरुण जेटली साहब थे तो उन्होंने भी जो है कि पार्लियामेंट में इस जैसे शब्द की बात भी की थी और विपक्ष के दलों ने काफ़ी विरोध भी किया था कि Write-off क्या है, Write-off क्यों किया जा रहा है, मतलब लोगों का लोन माफ़ क्यों किया जा रहा है। तो आज इस पर भी थोड़ी सी एक चर्चा की जाएगी कि Write-off होता क्या है, ठीक है। तो आते हम पहली टर्म्स पे बात करते हैं। NPA से संबंधित जो शब्दावलियाँ हैं उसमें पहला टर्म्स लिखा हुआ है रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट। अच्छा, एसेट का मतलब हो जाता है परिसंपत्ति, और मैंने बताया था NPA जो परफॉर्म ना करे, यानी जिस संपत्ति का या जिस परिसंपत्ति का अब कोई उम्मीद नहीं रह गई है कि शायद वो रिटर्न मिलेगी या नहीं मिलेगी। लेकिन क्या होता है ना, जैसे हम लोग भी अपने दोस्तों से सोचते हैं कि यार कुछ भी मिल जाए, या फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए आपने किसी को दस हज़ार रुपये दिए हों और आप सोचते हो कि कुछ तो मिल जाए हमें। कभी-कभी ये भी कंडीशन आती है ना, मान लीजिए किसी फ्रेंड को फ़ोन किया और उसने कहा कि यार मेरे पास मौके पे एट द टाइम दो हज़ार रुपये अगर तुम्हें चाहिए तो ले लो वो, तो हम क्या सोचते हैं कि यार चलो ठीक है, जो भी पैसा आ रहा है वही ले लो, पहले दो हज़ार रुपये ही ले लो, आठ हज़ार तो हमारा रह जाएगा, कुछ तो आया। या कहते हैं इसको something is better than nothing, something is better than nothing. कुछ इसी प्रकार से बैंक भी हमारे साथ ट्रीट करता है। बैंक भी सोचता है भाई NPA हमारी सब स्टैंडर्ड होती जा रही है, डाउटफुल होती जा रही है, लॉस एसेट होती जा रही है, तो क्यों ना हम जिस व्यक्ति ने लोन लिया है बिना कानूनी कार्रवाई किए बिना पहले जो है कि हम शायद ये तरीका अपना लें, रिस्ट्रक्चरिंग कर लें। और उसमें होता क्या है कि जिस भी परसेंट पे लोन लिया गया होगा या जिस ड्यूरेशन के लिए लिया गया होगा, मान लेते हैं कि आपने फॉर एग्जांपल कि आपने 10% पे आपने लोन लिया था बैंक से, और मैं मानता हूं कि चलिए 5 साल में उसे रिटर्न भी करना था बैंक को, ये एक टर्म्स होगी। लेकिन आप 10% पे 5 साल के टर्म्स पे जो भी आपका मंथली जो ईएमआई बना होगा, ठीक है, जो लोग लोन लेते होंगे वो जानते होंगे ईएमआई क्या होता है, ठीक है, एस्टिमेटेड मंथली टर्म्स होता है एक तरीके से। तो ये जो भी चीज़ें हैं, अब मान लीजिए 10% पे आपने लिया और 5 साल के लिए लिया, लेकिन आप पैसा नहीं दे पा रहे हैं तो समस्या हो रही है, तो बैंक क्या कहता है, कहता है ठीक है हम ऋण की शर्तों में कुछ परिवर्तन कर देते हैं। भाई जब लोन लिया गया होगा तो कुछ तो शर्तें बनी होंगी कि भाई आप ये समय पे 10% पे 5 साल के लिए ले लीजिए हमसे, और आपने लिया होगा मान लीजिए 10 लाख रुपए, तो बैंक भी सोचता है यार कि क्यों ना मैं इसमें कुछ चेंजेस कर दूं, कुछ इसमें चेंजेस कर दूं, तो शायद 10 लाख नहीं तो 4-5 लाख रुपए तो आ जाए। यानी जहां बैंक को 10 लाख का घाटा होने वाला था वहां हो सकता है इस पैटर्न को अपना के वो अपना 5 लाख की भरपाई तो कर सकता है। जैसे हम लोग भी करते हैं दोस्तों से या किसी से भी कि यार 10,000 रुपये तुमको दिए थे, तुम 10 नहीं दे पा रहे हो, चलो 2-3 हज़ार जो भी है वही दे दो हमें, तो कुछ तो फ़ायदा होता है ना। तो इसी कंडीशन को जैसे मान लीजिए कि रेट की इंटरेस्ट रेट आपसे 10% की टैक्स की गई हो, मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ, जैसे 10% की रेट को बैंक ने जो है कि बताया होगा कि हम आपसे भाई 10% की शुरू में तो इन्होंने एग्रीमेंट किया होगा, लेकिन जब आप नहीं दे पा रहे होंगे तो बैंक कहेगा ठीक है मैं इसको घटा के ऐसा करता हूँ 7% कर देता हूँ, ठीक है। और टाइम मान लीजिए आपसे कहा गया था कि आप 5 साल में रिटर्न करेंगे, लेकिन बैंक क्या कहेगा कि चलो ठीक है भाई अब ऐसा करो आप इसको 8 साल में दे दीजिए पैसा आप हमें, यानी उसी हिसाब से जो मंथली आपकी जो किस्त बनती है वो कम भी हो जाती है और रेट भी कम हो गई। तो आपको क्या लगता है कि चलो बैंक को भी लगता है भाई 10 लाख रुपए नहीं दे पा रहा है ये बंदा, अगर हम 7% कर देते हैं 10 से और 5 साल से बढ़ा के 8 साल का टर्म कर देते हैं तो हो सकता है ये बंदा कुछ नहीं तो कम से कम 7 लाख रुपये तो दे देगा हमें। और बैंक को इस तरीके से क्या हुआ, देखोगे अगर आप 10 में से 7 घटाओगे तो लगभग 3 लाख का घाटा हुआ। यानी बैंक को इससे फ़ायदा है कि नहीं है भाई, 10 लाख रुपए घाटे होने से बढ़िया हम 3 लाख रुपए घाटा उठा लें और 7 लाख तो कुछ तो कलेक्ट कर लेंगे। तो इसी को एक इंग्लिश में एक तरीके से टर्म कह सकते हैं, एक स्टेटमेंट है कि something is better than nothing. ये आप लोग भी अपनी लाइफ में रेगुलर नहीं तो ओकेजनली कभी ना कभी यूज करते भी होंगे कि something is better than nothing. कहने का मतलब मेरा यहाँ नहीं हुआ तो कहीं और सही, कहीं तो सिलेक्शन हुआ, मेरा कहीं जो है कि 5,000 रुपये फंसा हुआ था, 2,000 आया, 1,000 आया, कुछ तो मिला। तो कुछ इसी तरीके से बैंक भी अपनाता है। तो आप समझ चुके होंगे कि रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट का मतलब होता है कि ऋण की शर्तों में परिवर्तन करके बैंक आपसे कुछ ना कुछ अपना पैसा वसूलना चाहता है, जिसके लिए वो सामान्यतः रेट को घटका घटा देता है और टाइम को बढ़ा देता है।
ये आपको लॉजिकल सोचना है। मान लीजिए एग्जाम में अगर रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट पे दो तीन स्टेटमेंट दे दे और लिख दे कि बैंक के द्वारा रेट बढ़ा दी जाए, टाइम कम कर दिया जाए, और अगली स्टेटमेंट दे कि रेट को कम कर दिया जाए, टाइम को बढ़ा दिया जाए, तो आपसे पूछेगा कौन सा कथन सही है। आप अपना लॉजिक खुद लगाएंगे कि भाई आपने रेट दस परसेंट पहले से कर रखी है, अगर आप उसको बढ़ा के बारह परसेंट कर दोगे और टाइम आपने पाँच साल दे रखा है उसको घटा के अगर आप तीन साल कर दोगे तो क्या वो आदमी दे पाएगा? बिल्कुल नहीं दे पाएगा। तो लॉजिक ये कहता है कि सेवन परसेंट अर्थात कि रेट को घटाया जाएगा और टाइम को बढ़ाया जाएगा। यही सामान्यतः बैंक की करती हैं, ठीक है। इसके माध्यम से वो अपना क्या करती हैं, पैसा निकालने की कोशिश कर लेती हैं। और वो एक अच्छा ऑप्शन भी होता है कि भाई अगर आप दस लाख नहीं दे पा रहे हो, आप पाँच छः लाख रुपए जो भी दे सकते हो वही दे दो बैंक को, कम से कम उसका NPA तो कम रहेगा। चलिए आखिरी एक टर्म्स आती है, एक सेकंड टर्म जो सबसे इंपॉर्टेंट है, Write-off एसेट। आपने सुना भी होगा अभी लॉकडाउन के दौरान ही शायद अप्रैल के आसपास जो है कि लगभग आरबीआई ने एक लिस्ट निकाली थी कि लगभग जिसमें पचास लोगों के जो लोन थे उसको लिखा गया था कि ये जो पचास लोग हैं जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन, जिसमें मेहुल चौकसी वगैरह इन सब के भी नाम थे, उसमें लिखा गया था कि इन ऋणों को Write-off कर दिया गया है। तो उस समय बवाल भी हुआ था, बवाल इन द सेंस कि संसद में कुछ बहस भी हुई थी, विपक्ष ने भी हंगामा किया कि भाई Write-off क्यों किया जा रहा है, क्योंकि विपक्ष को लगा कि Write-off का मतलब होता है सामान्यतः कि ऋण को माफ़ कर देना, लेकिन असल में क्या होता है, Write-off में ऋण को माफ़ नहीं किया जाता है, इसको लाने के लिए भी कुछ उद्देश्य होता है कि बैंक Write-off क्यों लाना चाहती है। तो इसको आज हम समझते हैं पूरी तरीके से, Write-off क्यों समझते हैं। देखिए इसमें, इसमें होता क्या है, Write-off में अगर हम बात करें तो अब हम बात करेंगे Write-off एसेट की, तो ये चर्चा भी है। तो आइए देखिए होता क्या है, गौर से समझिएगा एक एक पॉइंट को, बहुत आराम से, बहुत जटिल नहीं है। ऋण का भुगतान नहीं किया जाता है, ध्यान देना, बैंक के पास कोई पैसा नहीं आया है, बैंक के पास कोई पैसा नहीं आया है क्योंकि तुरंत भुगतान करना मुश्किल है। मान लीजिए कि हमने कह दिया भाई कि 90 डेज़ में आपको देना होता है मूलधन या तो ब्याज, अदरवाइज वो एक NPA के रूप में आ जाता है, NPA आ जाता है, हम यही जानते हैं। लेकिन होता क्या है, कभी-कभी जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन होते हैं जो करोड़ों अरबों में लोन लेते हैं बैंकों से, वो कहते हैं भाई हमसे तुरंत तो भुगतान करना मुश्किल है क्योंकि ग्रोथ कम हो गई है, प्रोडक्शन कम हो रहा है, बहुत सारी समस्याएं हैं, तो ऐसा करिए कि हम अभी नहीं भुगतान कर पाएंगे, थोड़ा हमें समय दीजिए, कुछ भी कहिए। तो ऐसी स्थिति में बैंक का जो मुख्य उद्देश्य होता है, ध्यान दीजिएगा, बैंक की मुख्य उद्देश्य यही होता है बैलेंस शीट को क्या करना, क्लियर करना। अर्थात मैंने आपको बताया था कि एक बैलेंस शीट होती है जिसमें कितना सी आर आर है, कितना एस एल आर है, कितना पैसा दिया गया है, कितना जमा हुआ है, कितना ऋण दिया है, इन सब की पूरी डिटेलिंग होती है। और हर एक बैंक चाहता है कि मेरी बैलेंस शीट थोड़ी क्लियर रहे, जिससे मेरी सामा जो जनता के बीच में जो विश्वसनीयता है वो भी बनी रहे, छवि भी बनी रहे, दिवालियापन जैसी कोई समस्या ना क्रिएट हो, और आरबीआई का जो दंड होता है प्रोविजनिंग जैसा, वो भी हमें कम से कम झेलना पड़े। क्योंकि मैंने बताया था कि प्रोविजनिंग में जो NPA के एवरेज में जो प्रॉफिट मिल रहा होता है उसका कुछ परसेंट हमें फिर अपना सुरक्षित रखना पड़ता है।
जिससे साख सृजन क्षमता कम हो जाती है। इस पर बहुत अच्छे से मैंने कल के लेक्चर में बताया भी है लास्ट क्लास के, तो आप वहाँ भी देख सकते हैं। तो मेन उद्देश्य यही होता है। तो आप समझिएगा, जो विपक्ष ने हंगामा किया कि भाई इसमें तो आपने ऋण का जो है कि माफ़ कर दिया, तो मैंने अगली लाइन लिखी कि इसमें ऋण माफ़ नहीं किया जाता, बल्कि ऋणों की क्षतिपूर्ति जो है अन्य स्रोतों से कर ली जाती है। यानी बैंक अपने बैलेंस शीट को क्लियर करते हुए ये मेंशन कर देता है कि हमने ऋण की क्षतिपूर्ति अन्य स्रोतों से कर ली है। अब अन्य स्रोत क्या होंगे, ये हर बैंक के अपने अपने अलग-अलग हो सकते हैं, चाहे वो जो कोलेट्रल होती है, जो गिरवी रखी हुई संपत्ति होती है, जो लोन लेता है वो कुछ गिरवी भी रखता है, उसको जब्त भी कर सकते हैं, या कोई कानूनी प्रक्रिया अपना ले, या जो भी अपना ले। तो सीधा एक स्टेटमेंट आपसे क्वेश्चन में आ सकता है यूपीपीसीएस में या यूपीएससी जैसे एग्जाम्स में कि Write-off से आप क्या समझते हैं। पहला स्टेटमेंट देगा कि इसमें क्षतिपूर्ति अन्य स्रोतों से होती है, दूसरा स्टेटमेंट देगा इसमें ऋण माफ कर दिया जाता है, तीसरा उद्देश्य देगा कि क्लियर करना होता है बैलेंस शीट को। तो आप कहोगे ये भी स्टेटमेंट सही है, ये भी सही है, लेकिन ये गलत है क्योंकि ऋण माफ नहीं किया जाता। सॉरी, स्टेटमेंट मैंने बोला था कि इसमें ऋण माफ़ कर दिया जाता है, जबकि असल में होता क्या है कि इसमें ऋण हम माफ़ नहीं करते हैं। ओके दोस्तों, तो ये था आपका Write-off. अब आप समझ गए होंगे कि क्यों जो अप्रैल में जो एक आरबीआई ने लिस्ट निकाली थी जिसमें लगभग 50 लोगों की लिस्टिंग थी, कि उसमें कहा गया था कि इतने लोगों का लोन Write-off कर दिया गया है। तो बहुत सारे लोगों ने जो नहीं समझ पाए थे कहा कि भाई ऋण तो माफ़ कर दिया गया है, इस तरीके से तो कोई भी लेके पैसा भाग जाएगा, तो इस तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था भी घाटे में होगी, बैंक भी घाटे में होंगे। तो असल में वहाँ पर मुख्य उद्देश्य होता है बैंक की बैलेंस शीट क्लियर करना और ऋण में माफ़ी नहीं होती है, मतलब ऋण को माफ़ नहीं किया जाता है। चलिए अगला देखते हैं हम, लास्ट टर्म्स है हमारी एक stressed asset. देखिए NPA से रिलेटेड बहुत सारी शब्दावलियां हैं, लेकिन मैंने इंपॉर्टेंट जो हैं, जो चर्चा में रहती हैं लगभग, उन्हीं को मैंने उठाया है। अब आप समझिएगा स्ट्रेस, जैसे सामान्य भाषा में कहते हैं ना यार बहुत मेरे को आज स्ट्रेस है, मेरा बहुत लाइफ बहुत हेक्टिक हो गई है, बहुत शेड्यूलिंग हो गई है, तो इसको हम कहते हैं दबाव युक्त। अब बैंक भी तो कभी-कभी दबाव में आता है। बैंक कैसे आता है? एक तो उसका NPA क्रिएट हो चुका है, जिसमें मैंने तीन कैटेगराइजेशन बताया था, सब स्टैंडर्ड था, डाउटफुल था, लॉस एसेट था, इनके आधार पे भी पैसा नहीं आ पा रहा है। दूसरा, उसने पैसा निकालने के लिए एक दूसरा तरीका अपनाया कि रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट कर लूँ। अगर मैं भाई रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट कर लेता हूँ, जिससे रेट कम कर दूँ, टाइम बढ़ा दूँ, तो शायद कहीं ना कहीं ऋण मिल जाए, लेकिन तब भी पैसा नहीं आ पाता है। फिर तीसरा Write-off एसेट, यानी कि मैं Write-off कर दूं, अर्थात क्षतिपूर्ति अन्य स्रोतों से दिखाया गया है केवल बैलेंस शीट को क्लियर करने के लिए। असल में बैंक के पास कोई पैसा थोड़े पहुंच पाया अभी, हो सकता है वो अन्य स्रोत क्या हो, पैसा तुरंत मिलेगा या एक साल बाद मिलेगा, दस साल बाद मिलेगा, जितना लेट होके पैसा मिलेगा उतना ही उस मूल्य का डेप्रिसिएशन होगा, अर्थात मूल्य में, मूल्य की भी कीमत में कमी आएगी। अब आप कहेंगे सर ये डेप्रिसिएशन, मूल्य के कीमत में कमी क्या होती है? जब हम इसके अगले सेगमेंट को हम पढ़ेंगे बैलेंस ऑफ पेमेंट या विदेशी बाजार या बाह्य बाजार, बाह्य क्षेत्र, वहाँ पे हम समझेंगे बहुत डिटेल से। बस अभी आप जान लीजिए कि मुद्रा में कमी आ जाएगी।
सामान्य भाषा में कहूँ कि अगर आज आप मुझे दस हज़ार रुपये देते हो तो मैं एक बहुत अच्छा सा मोबाइल खरीद सकता हूँ, लेकिन अगर मेरे दोस्त ने अपना उधार, मतलब मेरे से जो लिया हुआ था, अगर वो पाँच साल बाद देगा तो क्या आज मैं जो मोबाइल खरीद सकता था दस हज़ार में, वो उसकी कीमत जो है कि हो सकता है कुछ चेंज हो जाए। तो इसी को हम कहते हैं सामान्य भाषा में कि दस हज़ार रुपये में जितना आज हम सामान खरीद सकते थे उतना हम दस साल बाद या पाँच साल बाद नहीं खरीद पाएंगे। तो इसी को कहते हैं। तो ये हो गया दबाव युक्त, यानी बैंक पे पूरा प्रेशर आ गया कि ना तो NPA क्लियर हुआ क्योंकि इस तरीके से हमें पैसा भी नहीं मिला, हमें रिस्ट्रक्चरिंग किया था कि शायद दस लाख में से सात लाख ही रुपए मिल जाए, लेकिन वो भी नहीं मिल पाया, और राइट ऑफ एसेट भी नहीं हो पाया। मतलब एक तरीके से देखें तो कहीं ना कहीं रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट आपको समझ में आ गया, Write-off समझ में आ गया होगा और स्टेट है। अब अगर आपसे मैंने इसलिए इसको बताया, इस बार के यूपीएससी एग्जाम में नहीं आया था, लेकिन कहीं भी स्टेट पीएससी एग्जाम्स में या नेक्स्ट टाइम यूपीएससी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि यूपीएससी करती क्या है कि जो मुद्दा चर्चा में होता है सामान्यतः उस साल ना पूछ के अगले साल पूछ देती है, और ये अभी लॉकडाउन के दौरान अप्रैल में यह केस हुआ था, इसीलिए हो सकता है नेक्स्ट टाइम इसको पूछा जा सकता है। ठीक है, आइए हम इसके आगे की चर्चा करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमने तो पढ़ लिया NPA से संबंधित जो इंपॉर्टेंट वर्ड थे, restructuring of asset, write off और stressed asset. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके से। तो आइए हम अगले पड़ाव पे चलते हैं कि NPA के उपाय। तो अब हम पढ़ते हैं NPA के उपाय। हमने देख लिया कि NPA क्या होता है, NPA कैसे बनता है, यानी कि कैसे NPA लगातार क्रिएट हो रहा है और हमारी समस्या बढ़ा रहा है। फिर NPA के क्या का कारण थे कि भाई कहीं ना कहीं मानसून की स्थिति नहीं ठीक थी, या ग्रोथ कम थी इंडस्ट्री की, या ग्लोबल मंदी थी, या पॉलिटिकल कारण भी हो सकते हैं अपने प्रॉफिट के लिए। फिर हमने देखा कि क्या-क्या इसके इम्पैक्ट होते हैं, जैसे बैंक को क्या फ़ायदा होता है या क्या घाटा होता है, भारतीय अर्थव्यवस्था को क्या नुकसान उठाना होता है, और भारतीय सरकार को, क्योंकि वो क्या करती है अपने राजकोषीय घाटे को बढ़ाते हुए साथ में क्या करती है कल्याणकारी योजनाओं पर प्रभावित कर देती है, क्योंकि जो पैसा उसको कल्याणकारी योजनाओं में लगाना था वो कहीं ना कहीं रिकैपिटलाइजेशन करती है बैंकों में। ठीक है, और ये मैंने लास्ट क्लास में आपको बता दिया था। तो आज हम पढ़ेंगे कि NPA को समाधान के रूप में कुछ उपाय भी तो होंगे। भाई NPA के क्या उपाय हैं, ये लगातार इस तरीके से समस्या ही करता रहेगा क्या? तो उपाय भी हैं। तो आइए हम बात करते हैं उपाय की। इसमें देखिए मैंने एक चार्ट बना रखा है जिसमें कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं और कई सारे जो है कि उपाय हैं। जिस तरीके से मैंने कहा ना NPA से रिलेटेड बहुत सारे वर्ड्स हैं, उसी तरीके से इसी उपाय भी हैं, लेकिन ये कुछ इंपॉर्टेंट उपाय हैं जहाँ से सामान्यतः क्वेश्चन बनाए भी गए हैं प्रीवियस ईयर पेपर में और क्वेश्चन बनने के चांसेस भी हैं फ्यूचर में। लेकिन कुछ वर्ड्स मैंने छोड़ दिए, कुछ प्रोजेक्ट जो थे, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट नहीं थे और वर्तमान में वो चल भी नहीं रहे। जैसे फोर एस अर्थात कि इस तरीके से आपने एक देखा होगा एस एस करके होता है जो ए ऐसे करके, और बहुत सारे जो थे मैंने यूज़ नहीं किए क्योंकि वो सामान्यतः काम के नहीं थे, प्रेजेंट में नहीं है वो। आइए हम बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट, ये लैंडमार्क माना जाता है। क्या माना जाता है? ये लैंडमार्क होता है SARFAESI Act, ठीक है। SARFAESI Act 2002 में आया था। कब आया ये दोस्तों? 2002 में। अब इसकी फुल फॉर्म मैंने यहाँ नहीं लिखी है क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है और सामान्यतः किसी एग्जाम्स में नहीं पूछी जाती है। कहीं भी लिख देता है एग्जाम में, या तो इस तरीके से SARFAESI Act लिखेगा या फिर वो देवनागरी का प्रयोग करके सीधे इस तरीके से लिख सकता है, SARFAESI अधिनियम करके 2002 लिख देगा। तो इसीलिए मैंने इसकी फुल फॉर्म नहीं लिखी है। आइए SARFAESI क्या है, कब आया। देखिए एक्ट की बात है तो एक्ट कहीं ना कहीं पार्लियामेंट में ही आता है, आरबीआई कोई एक्ट नहीं बनाती है। तो ये एक्ट 2002 में जब आता है, जब ये 2002 में आता है तो क्या करता है कि आरबीआई के साथ साथ कुछ कमर्शियल बैंक्स को पावर देता है कि आप अपने NPA को कम करने के लिए, अपने ऋणों को वापस लेने के लिए कुछ तरकीब अपना सकते हैं। तो आइए वो कानूनी प्रक्रियाएं क्या होती है तो SARFAESI Act के अंतर्गत हम समझते हैं। देखिए दोस्तों, SARFAESI Act अगर देखा है तो बहुत बड़ा डिटेल में है, करीब 40-50 पेज में उसका पूरा परफॉर्मा है, लेकिन मैंने वहीं की पॉइंट्स उठाए हैं जहां से सामान्यतः स्टेटमेंट बनाए जाते हैं क्वेश्चंस में, और जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है या जो इंपॉर्टेंट होता है बस उसी पे मैं डील कर रहा हूँ। देखिए हमारा मकसद क्या होता है ना कि फालतू की चीज़ें ना पढ़ाई जाएं, जो काम की हैं, जो एग्जाम में आती हैं और जो एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड हो, इंटरलिंकिंग हो, हम उस पर फोकस ज़्यादा करते हैं। तो आइए मैंने यहाँ पे 3-4 पॉइंट लिखे हैं। पॉइंट नंबर 1 को अगर हम डील करें तो सामान्यतः क्या होता है कि जिस भी बैंक के द्वारा लोन दिया गया था या जिस वित्तीय संस्थाओं के द्वारा लोन दिया गया था, अगर उनका पैसा वापस नहीं हो पाता है तो ये SARFAESI Act उन बैंकों को या उन वित्तीय संस्थाओं को ये राइट देता है कि आप कोलेटरल को जब्त कर लीजिए। कोलेटरल मतलब क्या होता है, आप जब लोन ले ले जाते हैं तो बैंक को कुछ ना कुछ सामान गिरवी देते होंगे, चाहे वो सोना, चांदी, गाड़ी, बंगला, घर, कुछ भी देते हो। अगर आप अपना लोन वापस नहीं कर सकते हैं तो उसे कोलेटरल के रूप में जो है कि बैंक क्या करेगी, जब्त कर लेगी अपने पास। भाई उसको तो अपना पैसा निकालना, मैंने कल ही कहा था लास्ट क्लास में कि बैंक कभी भी अपना पैसा नहीं छोड़ती, कुछ ना कुछ तरीके, क्योंकि अगर पैसा ऐसे छोड़ती रहेगी बैंक, भंडारे की तरह बांटती रहेगी प्रसाद की तरह, तो एक समय आएगा कि बैंक दिवालिया हो जाएगी। तो एक तो ये पॉइंट मिला। तो आपने क्या देखा, SARFAESI Act के तहत बैंकों या वित्तीय संस्थाओं को ये राइट दी गई है कि वो गिरवी जो होता है सामान उसको जब्त कर सकती है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा हम देखते हैं कि अगर NPA स्थित स्थिति में, मतलब NPA लगातार बढ़ता जा रहा है, या अगर कोई व्यक्ति 90 दिन के अंदर अपने मूलधन या ब्याज को वापस नहीं करता है बैंक को, तो जैसी NPA की स्थिति आती है तो बैंकों को क्या ये अधिकार दिया गया है कि परिसंपत्तियों को जब्त कर ले, यानी कि जो ऋणी होता है, जो ग्राहक होता है, उसकी परिसंपत्ति को जब्त कर ले। भाई अगर आपका लोन नहीं हो पा रहा है पूरा तो वो जब्त कर सकता है बैंक। तीसरा, डीएम अर्थात जिला अधिकारी जो होता है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, उसकी सहायता से, उसकी सहायता से 30 दिन के अंदर बैंक इस प्रक्रिया को पूरी कर लेता है। कब? अर्थात कौन सी प्रक्रिया? कंपनी का प्रबंधन जो होता है बैंक के नियंत्रण में आ जाता है। मान लीजिए किसी कंपनी ने, कोई ए नाम की कोई कंपनी थी दोस्तों, ए नाम की जो कंपनी थी उसने जो है कि 10 करोड़ का क्या लिया, ये तो कंपनी है, लाखों में तो लेगी नहीं है, 10 करोड़ का मान लीजिए लोन ले लिया किसी बी नाम की बैंक से, ठीक है। अब क्या करेगी, अगर ये कंपनी मान लीजिए किसी गुड़गांव या लुधियाना या इंडस्ट्रियल एरिया में अगर कहीं हो और ये कंपनी बैंक को अपना लोन वापस नहीं कर पा रही है, तो ऐसी स्थिति में बैंक क्या करेगा, डीएम, ध्यान देना यहाँ पे स्टेटमेंट बदल सकता है, जिलाधिकारी की जगह कोई और वर्ड आ सकता है, और जबकि SARFAESI Act में सीधा सीधा साफ साफ जिलाधिकारी लिखा गया है कि जिलाधिकारी की मदद से वो बैंक 30 दिन के अंदर क्या करेगी, कंपनी के मैनेजमेंट को अपने हाथों में ले लेगी, अपने नियंत्रण में ले लेगी। लेकिन मुझे बताइए, बैंक को पैसा चाहिए या प्रबंधन चाहिए? एक तरीके से ये कंपनी को डराने का भी एक तरीका है कि भाई कंपनी नहीं चाहेगी कि हमारा मैनेजमेंट मिसमैनेजमेंट हो जाए, अर्थात बैंक अपने सेक्टर में प्रोफेशनल हो सकती है, कंपनी अपने सेक्टर में प्रोफेशनल हो सकती है। बैंक अगर कंपनी के मैनेजमेंट को संभालेगी तो डाउट इसमें बिल्कुल किसी बात का डाउट नहीं है कि बैंक इसको संभाल पाएगी। जाहिर सी बात है नहीं संभाल पाएगी, लेकिन फिर भी कंपनी अपने डर की वजह से या यूँ कहें कि भाई उसका मैनेजमेंट ही अब छीन लिया गया, अब वो कोई डिसीजन नहीं ले सकती, तमाम प्रॉब्लम आएगी, इसलिए वो जल्दी से जल्दी लोन निपटाना चाहेगी। और ये सारी की सारी प्रक्रिया डीएम के नेतृत्व में होगी। भविष्य में जो आप बनने चाह रहे हैं डीएम, तो ये सारी चीज़ें आप देखिए। एक चौथा इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट मुझे यही लगा, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है, इसको नोट भी कर लीजिएगा आप, आप लोग साथ-साथ में नोट्स भी बना सकते हैं आप इसके जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ अभी तक या जो भी पिछली क्लासों में पढ़ाया गया है, क्योंकि बहुत फैक्चुअल नहीं है, बहुत कॉन्सेप्चुअल मैं लेके चल रहा हूँ, क्योंकि अगर आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से रहेगा और जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरत लग रही है वहाँ मैं फैक्ट को भी इंक्लूड कर रहा हूँ, तो बहुत एक अच्छे लेवल की आप इकोनॉमिक्स में प्रिपरेशन कर सकते हैं, ताकि आप किसी भी स्टेट एग्जाम्स, यूपीएससी जैसे एग्जाम्स को बहुत आसानी से टैकल कर सकते हैं और जो वनडे कंपटीशन में एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं वो भी बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। मैं अब आगे की क्लासेस में बताऊंगा कि किस तरीके से एसएससी या रेलवे या वनडे कंपटीशन में क्वेश्चन आते हैं, मैं उस पर भी चर्चा करूँगा। देखिए इस अधिनियम के द्वारा, किसके द्वारा दोस्तों, SARFAESI अधिनियम के द्वारा आरबीआई, हमने पहले लाइन में पढ़ा था एक बैंक क्या वित्तीय संस्था, और आपको पता है वित्तीय संस्था में आरबीआई भी आती है, कमर्शियल बैंक भी आती है, ठीक है। तो आरबीआई को ARC जांच का अधिकार प्रदान कर दिया जाता है। अब आप कहोगे सर ये ARC क्या है, तो मैं अभी बताता हूँ। तो मैंने देखिए बताया, यह अधिकार, यह अधिनियम आरबीआई को ARC के जांच का अधिकार प्रदान करता है कि यदि ARC द्वारा नियमों का उल्लंघन किया जाता है तो आरबीआई क्या करेगी, उसे दंडित भी कर सकती है। अब समझिएगा, आपके दिमाग में आएगा सर ये ARC कहाँ से आ गया, क्योंकि हम तो अभी पढ़ रहे थे SARFAESI Act, आरबीआई हम जानते हैं, SARFAESI Act आपने बता दिया, लेकिन ये ARC कहाँ से आ गया। तो दोस्तों इसकी अगर फुल फॉर्म पढ़ें अगर हम, तो इसकी फुल फॉर्म होती है assets रिकंस्ट्रक्शन एंड कंपनी, ठीक है, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, यानी कि कहीं ना कहीं ये ऋणों की क्या करती है, पुनर्निर्माण करती है, पुनर्संरचना करती है एक तरीके से। अभी हम इसके अगले पॉइंट पे ही चलेंगे। तो आइए दोस्तों अब हम नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। पहले आप एक बार उपाय को पूरा डिटेल में देख लीजिए कि हमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है जिस पे हमें चर्चा करनी है। तो देखिए SARFAESI Act सबसे इंपॉर्टेंट, फिर एक आता है ARC, अभी हम इसकी बात करेंगे, एक आता है DRT, फिर एक इंद्रधनुष, इसी में आप bank board beureau भी सुनते होंगे, ट्रिपल बी करके एक इंस्टीट्यूट है, मतलब संस्था बनाई जाती है, आयोग बनाया जाता है। फिर हम Bad bank की बात करेंगे जिसमें अरुण जेटली साहब ने अपने बजटी भाषण में पारा जैसे प्रस्तावित बैंक की बात की थी। एक इंसॉल्वेंसी bankruptcy code, ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये अभी के चर्चा में है। Insolvency bankruptcy code and PCA prompt corrective action, जो सामान्यतः आरबीआई के द्वारा लगाया जाता है, और प्रोजेक्ट सशक्त, ये बैंकों के सशक्तिकरण से रिलेटेड है। तो इन सभी पे हम बारी-बारी से चर्चा करेंगे। तो अभी हमने क्या पढ़ा, SARFAESI Act पढ़ा, इसी में जो ये ARC आया है, तो आइए हम ARC पढ़ लेते हैं, फिर ARC को मैं SARFAESI Act से कनेक्ट करूँगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो अब हमने पढ़ लिया SARFAESI Act, और SARFAESI में एक वर्ड आया आपके सामने ARC, क्या होता है ARC, आइए अब हम इसकी बात करते हैं, ARC की अब हम बात करते हैं जो सेकंड पॉइंट है। मैंने बताया कि ये सभी के सभी NPA के उपाय हैं। NPA का उपाय का मतलब NPA को कैसे कम करें या ऋण की वसूली कैसे करें, ये सारी चीज़ों को जो भी किया जाएगा वो NPA के उपाय में आएगा। तो हम बात करते हैं ARC। मैंने इसकी फुल फॉर्म बताई थी आपको कि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी। अब यहाँ पे रिकंस्ट्रक्शन का मतलब हो जाता है पुनर्संरचना करना, करने वाली कंपनी। और ध्यान देना दोस्तों, ये आस्ती वर्ड है, यूपीएससी इस तरीके का वर्ड यूज करती है। प्रीवियस ईयर के आप पेपर में देखेंगे 2015 या 16 के एग्जाम में उसने एसेट का वर्ड आस्ती यूज किया है। तो यूपीएससी इस तरीके से परेशान करती रहती है हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को। वो करती क्या है कि कुछ भी वर्ड यूज कर देगी, इंग्लिश में तो एसेट रहेगा, कभी इसका आस्ती लिखेगी, कभी इसका जो है कि, अ, मतलब परिसंपत्तियाँ लिख देगी, इस तरीके के अलग-अलग वर्ड वो ढूंढते रहते हैं। चलिए हमको शब्दों पे नहीं टॉपिक पे आते हैं। ARC का जो काम होता है समझिएगा, मैंने बताया था लास्ट लेक्चर, लास्ट लाइन में यहाँ पे जो लिखा था कि आरबीआई को ये राइट दे दिया जाता है SARFAESI Act के माध्यम से कि अगर ARC नाम की जो कंपनी है अगर वो कोई धोखाधड़ी करे या नियमों का उल्लंघन करती है तो आरबीआई क्या करेगी, उसको दंडित भी कर सकती है। तो आइए पहले हम समझ तो लें कि आरबीआई को जो पावर दी जा रही है ARC पे, वो ARC है क्या। तो देखिए ARC एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी यानी ये एक बैंक के एजेंट के रूप में काम करती है। अब जब ये बैंक के एजेंट के रूप में काम करेगी तो कहीं ना कहीं जब बैंक के एजेंट के रूप में काम कर रही है तो भाई आरबीआई के अंडर में भी आ जाएगी, क्योंकि आरबीआई के अंडर में बैंक भी होती है और बैंक के एजेंट भी आ जाएंगे फिर तो।
तो एक तरीके से एक कंपनी होती है। जैसे मान लीजिए मैं एक आम भाषा में कहूँ कि मान लीजिए आपका पचास हज़ार रुपये का कहीं लोन फंसा हुआ है, यानी आपने किसी को उधार दिया था, लेकिन आप इतने सक्षम नहीं हैं कि आप उस व्यक्ति से सीधे जाके मांग सकें। तो आप क्या करते हैं सामान्यतः, कभी उसके फैमिली को परेशान करते हैं, कभी उसके घर चले जाते हैं, धमकाने चले जाते हैं, या कभी-कभी आप रेंट पे या किराए पे या भाड़े पे कुछ लोगों को हायर करते हैं और कहते हैं यार ऐसा करो कि तुम उस व्यक्ति से मिलके मेरा जो है कि कुछ लोन है, यानी कि जो पैसा मेरा फंसा हुआ है पचास हज़ार रुपये, वो ले आओ, और बदले में मैं क्या दूँगा तुम्हें, पचास हज़ार में से बीस हज़ार रुपये तुम्हारा और तीस हज़ार रुपये मेरा, क्योंकि मैं तो इतना सक्षम नहीं हूँ कि उस व्यक्ति से लोन ले सकूँ, वापस ले सकूँ उधार। तो कुछ इसी तरीके से बैंक भी अपनाती है, क्योंकि बैंक के कर्मचारी भी सिविलियन होते हैं, उन्हें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना होता है। सिंपल सी चीज़ है, वो कानूनी प्रक्रिया का उपाय करते हैं और वो किसी एक कंपनी को हायर करते हैं कि देखो हमारे पास और भी काम है अपने, हम ये काम नहीं कर पाएंगे, तुम ऐसा करो कि हमारा उस व्यक्ति से ऋण वापस करवा दो और कुछ पैसा तुम ले लेना, कुछ हम ले लेंगे। तो ये बैंक और ARC के बीच में क्या होता है, एक एग्रीमेंट होता है, समझौता होता है। लेकिन दोस्तों जब ARC को गठित किया गया था तो ARC के द्वारा जब रिजल्ट देखा गया पिछले तीन चार साल के ऑब्जर्वेशन पे, तो पूरे भारत का या पूरे बैंकों का जितना भी ऋण था NPA के रूप में, उसका केवल चार परसेंट से लेकर छः परसेंट तक ही वो वसूल सका था, बाकी नहीं वसूल पाया। क्योंकि आपको पता है यहाँ जो ऋण लिए जाते हैं वो गरीब किसान से तो मार मार के ले लिया था वापस, लेकिन जब बिजनेसमैन होता है या जो कोई बाहुबली लोग होते हैं उन लोगों से तो वसूलना ही मुश्किल हो जाता है, पुलिस की भी इतनी हिम्मत नहीं पड़ पाती कि उन लोगों से सीधे जाके टकराए। तो ये तो ARC और बैंक के कर्मचारी थे। तो सामान्यतः ये भी फिर गठित जो थी ARC, इसको भी भंग कर दिया गया था, लेकिन यहाँ से कभी-कभी क्वेश्चन बन जाते हैं तो इसलिए मैं इसको आपको डील कर रहा हूँ। तो देखिए ये एजेंट के रूप में होता है और ग्राहकों से ऋण की वसूली करता है, यानी अब बैंक नहीं जा रहा है ग्राहकों से ऋण वसूली करने, अब कौन जा रहा है, एजेंट जा रहा है, और वो एजेंट का नाम क्या है, ARC है। वहीं ये जो ARC है वो SARFESI Act के अनुसार ही कार्य करेगा। और मैंने बताया था कि आरबीआई को क्या मिला, राइट मिल गया है, बैंकों को भी राइट मिला है, और ARC के ऊपर नियंत्रण रखने का अधिकार SARFESI Act जो पार्लियामेंट में पास हुआ आरबीआई को दे दिया गया है कि आप ARC के ऊपर कंट्रोल कर सकते हो। कब? यदि वो नियमों का कुछ उल्लंघन करता है तब। मैंने लास्ट लाइन में बताया था। देखिए ARC फिर इस तरीके से क्या हो गई, निजी क्षेत्र की कंपनी हो गई। यानी कहने का मतलब कोई एक कंपनी बना ली जाती, भाई हमारे पास दस पंद्रह लोग हैं, हमारे पास ये वकील है, ये हायर करने वाले हैं, ये कुछ कानूनी दांव पेच होते हैं, इनके माध्यम से हम आपका ऋण वसूल कर देंगे, आपका ऋण वापस करवा देंगे। तो बैंक क्या करती है, इस ARC को एजेंट बनाती है और ये क्या करती है, इस तरीके से जो बैंक का जितना भी ऋण होता है वो कौन सा ऋण होता है, वो NPA जो होता है वो सारा का सारा वसूलने का अधिकार ARC को दे दिया जाता है। बैंक कहती है अब मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, अब सारा का सारा ARC आपको देखना है, क्योंकि मैंने अपना सारा अधिकार आपको दे दिया कि आप किस तरीके से NPA वसूलते हो।
तो ARC कहती है भाई मेरे भी कुछ खर्चे हैं, मैं भी तो कुछ काम करूँगा ना, मेरे अंदर भी स्टाफ हैं, बहुत सारे लोग हैं, एक मैनेजमेंट है, मैं कैसे अपने खर्चों को चलाऊँगा। तो बैंक क्या कहता है, कहता है ठीक है हम दोनों आपस में एक समझौता कर लेते हैं। कौन? बैंक और ARC, ये दोनों समझौता करते हैं और कहते हैं, ARC क्या कहता है कि ठीक है मैं आपको कुछ एक निश्चित भुगतान करूंगा, अर्थात बैंक को। मान लीजिए 10 लाख का NPA है और ARC कहेगा कि इसमें से ऐसा है भैया 4 लाख हम लेंगे और 6 लाख आप ले लीजिए। या ये भी हो सकता है मान लीजिए 10 लाख को पूरा वसूल ही ना पाए, तो परसेंटेज में भी हो सकता है कि जो भी ऋण हम वसूलेंगे उसका 40% जो है कि ARC लेगी और 60% बैंक लेगी। अब मान लीजिए ARC ने केवल 6 लाख रुपए जो है कि वसूल सकी वो, तो 6 लाख का 40% ARC को जाएगा और 6 लाख का 60% बैंक को जाएगा। अभी आप मैथ की कैलकुलेशन कर सकते हैं, छः चौक चौबीस यानी कि दो लाख चालीस हज़ार ARC को और छः छः छत्तीस यानी कि तीन लाख साठ हज़ार बैंक को। तो बैंक को जहां 10 लाख रुपए का सीधे घाटा हो रहा था वहां तीन लाख साठ हज़ार मिला कि नहीं मिला। तो ये भी एक तरीका था। लेकिन मैंने पहले ही बताया था कि NPA के उपाय जितने भी होंगे वो सारे के सारे बैंकों की बैलेंस शीट को क्लियर करने के लिए किए गए होंगे। तो इसमें भी यही होगा उद्देश्य कि बैलेंस शीट को क्लियर करना। और बैलेंस शीट को क्यों क्लियर करना चाहता है बैंक? अपनी छवि को सुधारना चाहता है, अपनी विश्वसनीयता को बनाए रखना चाहता है, साथ ही आरबीआई से प्रोविजनिंग जैसे दंड से बचना चाहता है और समय समय पर आरबीआई से उसको लोन भी मिलता रहे। ये सारी चीज़ों के लिए ARC को गठित किया गया था। आइए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, DRT. हम जितना भी अभी कुछ पढ़ रहे हैं वो सारा का सारा NPA के उपाय में चलता है, ठीक है। आइए हम नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, DRT की बात करते हैं। मैं इसको मिटा देता हूँ, आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, या एक मिनट आप ले लीजिए, थोड़ा थोड़ा नोट कर लीजिए, मैं तब तक ऊपर से मिटाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अब हम सेकंड देखते हैं DRT. अब हम बात करेंगे किसकी, DRT की। देखिए मैं यहाँ पे लिखा था, मैंने उसको एक एक करके मिटाते जा रहा हूँ। पहले हमने SARFAESI पढ़ा, फिर ARC पढ़ा, अब हम DRT पढ़ेंगे और इंद्रधनुष भी आज ही हम पढ़ेंगे और अभी फिर हम नेक्स्ट क्लास अगले टॉपिक से शुरू करेंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए DRT क्या है, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल, यानी कि ऋण वसूली अधिकरण। ध्यान दीजिएगा ये अधिकरण है, ट्रिब्यूनल है। ये NPA में क्या काम करेगा भाई? हमने पढ़ा था कि NPA तो बैंक में क्रिएट होता है, लोन कोई और लेता है, तो इसमें इसकी क्या ज़रूरत पड़ गई? बिल्कुल ज़रूरत है भाई। बैंक का पैसा कहीं चला गया, कोई दे नहीं रहा है, तो बैंक कहीं ना कहीं तो अपील करेगा ना, सुप्रीम कोर्ट में तो आएगा नहीं पहले। पहले वो बैंकिंग क्षेत्र का जो अपीलिएट होगा, यानी कि जो ट्रिब्यूनल होगा, वहाँ जाके क्लेम करेगा, केस करेगा कि भाई इस फला व्यक्ति ने मेरा लोन लिया है मुझसे और वो रिटर्न नहीं कर रहा है, बताइए मैं क्या करूँ। तो हर एक सेक्टर का अपना अपना एक ट्रिब्यूनल होता है। जैसे पॉलिटिकल साइंस में भी आपने पढ़ा होगा भाग 14 ए में 320 ए, आर्टिकल 320 323 जो होता है उसमें जो है कि ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। वहीं पे जो है कि हम बात करेंगे अलग से डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल, लेकिन इसकी स्थापना आर्टिकल से नहीं बल्कि RDDBFI Act 1993 से हुई है। ध्यान देना दोस्तों, कभी-कभी अगर क्रम लगाने को दे दे कि RDDBFI Act, SARFAESI Act या आपका insolvency को, bankruptcy code का जो एक्ट है उसमें कभी-कभी सीक्वेंस लगाने को दे देता है। तो वो हमारा जो था SARFAESI Act 2002 का था, ये हम पढ़ रहे हैं 1993 से, ठीक है। तो ये एक RDDBIF Act, आप इसको गूगल कर सकते हैं, इस पर फुल फॉर्म दी हुई है, मैंने जानबूझ के नहीं लिखी क्योंकि उसका कोई मतलब नहीं है। जो फॉर्म इंपॉर्टेंट होती है फुल फॉर्म और छोटी-छोटी होती हैं वो सामान्यतः एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, इसलिए मैंने इन फुल फॉर्म्स को नहीं लिखा है। ध्यान देना, ये करती क्या है, जब NPA से रिलेटेड कोई विवाद होगा तो उस NPA से संबंधित विवाद का ये निपटारा भी करेगी। अब विवाद कहाँ हो सकता है, एक तो होगा जो है कि बैंक होगा, एक कस्टमर होगा, इन्हीं दोनों के बीच में विवाद होगा। भाई इसने लोन दिया, ये चुकाने का नाम नहीं ले रहा है, तो कहीं तो केस होगा ना। तो वो केस कहाँ होता है, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल में होता है। और वो किस, उसकी स्थापना किसके अंतर्गत की गई, RDDBFI Act 1993 के द्वारा होती है। आपको दोनों पॉइंट समझ में आ गए होंगे। फिर अगर मान लीजिए बैंक ने केस किया हो, ध्यान देना केस कस्टमर भी कर सकता है। अब आप कहोगे सर ये तो खुद लोन लेके बैठा है, ये बैंक के ऊपर क्यों केस करेगा? कभी-कभी होता क्या है दोस्तों कि लोन तो लिया है इसने, लेकिन कभी-कभी किस्त में कोई प्रॉब्लम आ जाती है या किसी और वजह से भी। अर्थात मेरे कहने का मतलब है कि इसमें दोनों लोगों को पावर दी जाती है, अथॉरिटी, कि कोई भी केस कर सकता है किसी पर भी। लेकिन सुनवाई कहीं होगी तो कहाँ होगी, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल में। यदि आप इसके निर्णय से असंतुष्ट हैं तो कहीं ना कहीं अपील भी करेंगे। तो अपील करने के लिए DRAT, DRAT का मतलब डेट रिकवरी अपीलिएट ट्रिब्यूनल। ध्यान दीजिएगा, मैंने एक को अंडरलाइन किया था अपील करने के लिए। अगर मान लीजिए आप DRT के निर्णय से असंतुष्ट हैं कि भाई उसने बैंक के फेवर में निर्णय दे दिया या कस्टमर के फेवर में निर्णय दे दिया, तो आप अपील कर सकते हैं DRAT, DRAT, debt recovery appellate tribunal में। आगे देखते हैं, RDDBFI Act का एक विवादित मुद्दा था जो मुझे भी लगता है कि शायद अब संशोधन करके ठीक किया गया है, क्योंकि इस एक्ट के अनुसार क्या लिखा गया था, जो प्रतिवादी होगा, ध्यान देना प्रतिवादी का मतलब क्या होता है, जो ऋणी होगा उसके निवास स्थान पर जो है कि मामला दायर किया जाएगा। यानी होता क्या था, मान लीजिए मैं मान लेता हूँ कि कोई ए नाम का व्यक्ति था और वो रहने वाला कहाँ का है, हैदराबाद का है, ठीक है, हैदराबाद का है, लेकिन वो रह कहाँ रहा था, वो प्रेजेंट टाइम में यानी कि वो रह रहा था दिल्ली में। और वो दिल्ली के मान लीजिए कहीं भी लक्ष्मी नगर में ले लीजिए या मुखर्जी नगर ले लीजिए या कहीं भी ले लीजिए, उस बंदे ने दिल्ली में एक SBI नाम की बैंक से लोन लिया।
अब लोन लिया था, लोन चुका नहीं रहा है, वो अपने वापस घर चला जा चुका है हैदराबाद। तो इस एक्ट का एक लूप फॉल्स यही था, कमजोरी यही थी कि इसमें जब भी कोई केस होगा तो हैदराबाद में कोई केस होगा, दिल्ली में नहीं। जबकि शाखा कहाँ पे है, दिल्ली में, एसबीआई से लोन लिया दिल्ली में, लेकिन मुकदमा जब दायर हो रहा है तो हैदराबाद में हो रहा है। अब इससे क्या होता था, बैंक ने लिया है, बैंक का भैया 10 लाख रुपए तो पहले से ही NPA हो रहा है क्योंकि ये व्यक्ति दे नहीं रहा है 10 लाख रुपए। ऊपर से जब जब बैंक का कर्मचारी हैदराबाद जाएगा, उसके रहने का, होटल का खर्चा, खाने का खर्चा, हर चीज़ का खर्चा भी किसको उठाना पड़ रहा था, बैंक को उठाना पड़ रहा था। क्योंकि जो कर्मचारी होगा बैंक का वो समाज सेवा तो कर नहीं रहा है कि अपने पॉकेट मनी से जाएगा, अपनी सैलरी के पैसे से काट के। इसीलिए होता क्या था, बैंक ने ये अपील की कि भाई इस तरीके से तो हमारा जो पर डे का एक जो खर्चा है या एक सुनवाई का जो खर्चा है, इस तरीके से खर्चे को भी अगर हम ऐड कर ले तो मैं एक, एक अप्रॉक्स मान रहा हूँ कि 1 लाख रुपए ये भी खर्चा हो जाता होगा। तो इस तरीके से तो उसका 11 लाख का लोन हो गया, NPA हो गया, 10 लाख दिए थे, 1 लाख वसूलने के चक्कर में 1 लाख और लग गया। तो इसलिए ये लूप फॉल्स भी था। लेकिन अब वर्तमान में इस एक्ट में संशोधन कर दिया गया है और ये कहा गया है कि अब जो होगा केस वो कहाँ पे होगा, जहाँ पे बैंक की शाखा का क्षेत्र होगा। मान लीजिए अगर ये बैंक दिल्ली में है और इस व्यक्ति ने दिल्ली में लोन लिया था, तो अब ये केस हैदराबाद में नहीं होगा, अब कहाँ होगा, दिल्ली में होगा। और इस व्यक्ति को क्या करना होगा, दिल्ली आना पड़ेगा, यानी अब यहाँ पे मामला दायर होगा। इससे क्या होगा, बैंक का जो 10 लाख का लोन था जो फंसा हुआ था वो कम से कम बढ़ेगा नहीं, क्योंकि ये खर्चा बढ़ रहा था एक्स्ट्रा कर्मचारी का। तो ये इसका एक लूप फॉल्स था। तो इस तरीके से आपने NPA के उपाय में एक DRT को भी समझ लिया, जो बहुत ही कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। अगर आपसे पूछता SARFESI Act, उसमें आरबीआई को पावर दी जाती है, ARC का गठन होता है, ARC सफल नहीं हो पाई, 4 से 6% ही मामले केवल सॉल्व कर पाई, तो उसका जो है कि एक तरीके से विघटन कर दिया गया। फिर हमने जो है कि DRT देख रहे हैं, तो DRT भी आपने देखा, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल किस तरीके से अपना काम करती है। तो ये कुछ दोस्तों पॉइंट थे। अब हम अगली जो इंपॉर्टेंट है एक तरीके से, जैसे मैंने बताया IBC इंपॉर्टेंट है, इंसॉल SARFAESI इंपॉर्टेंट था, उसी तरीके से दोस्तों इंद्रधनुष भी इंपॉर्टेंट है। और अब हम बात करेंगे इंद्रधनुष की, ठीक है। आइए अब हम नेक्स्ट पे चलते हैं। चलिए दोस्तों अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं इंद्रधनुष की। मैंने SARFESI Act आप लोगों को बता दिया, ARC बता दिया, DRT बता दिया, अब हम पढ़ेंगे इंद्रधनुष की, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इंद्रधनुष की। ये भी NPA को क्या करता है, कम करने का उपाय करते हैं, या कहीं ना कहीं NPA को कम करता है या समाप्त करने की बात करता है। तो इंद्रधनुष, अच्छा मुझे ये बताइए कि NPA अगर आप देख रहे होंगे वर्तमान में या किसी भी समय भी, तो सबसे अधिक जो ऋण की समस्या आती है, NPA की समस्या आती है, वो दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर के बैंक में आती है, अर्थात कि पब्लिक सेक्टर के बैंक में आती है। प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक होते हैं ना वो थोड़ा डिसिप्लिन में होते हैं, मैनेजमेंट उनका अच्छा होता है, स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ होती हैं, तो सामान्यतः वहाँ पे NPA ऐसा नहीं कि नहीं होता है, लेकिन पब्लिक सेक्टर के बैंक की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा मतलब कम होता है। प्राइवेट सेक्टर वालों में NPA की समस्या न्यूनतम स्तर पे देखी जाती है, जबकि पब्लिक सेक्टर की समस्या ज़्यादा होती है। तो इसीलिए जो ये इंद्रधनुष का प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है, ये एक तरीके से सात सूत्री अभियान है। सात सूत्री, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में आपको ये भी कह सकता है कि दस सूत्री हो सकता है, सोलह सूत्री हो सकता है। अभी इसी बार यूपीएससी ने अपने एग्जाम्स में सोलह सूत्री करके एक स्टेटमेंट भी दिया था एग्रीकल्चर के एग्जाम्स के लिए, एग्रीकल्चर के पेपर में जो बजट से रिलेटेड था। तो हो सकता है आपको सात सूत्री की जगह दस सूत्री करके कंफ्यूज कर दे कि इंद्रधनुष सामान्यतः जो है कि निम्नलिखित में से क्या कौन से कथन सत्य हैं, और उसमें कह देगा कि दस सूत्री अभियान है। तो इसको भी ध्यान देना और उसको बहुत ही ईजिली हमें पढ़ना है। तो वो किस नाम से होंगे, मैंने कोड बना रखा है इसको easily A B C D E F G. अब A B C D E F G तो याद ही होगा सबको, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि public bank में सबसे ज़्यादा समस्या होती है NPA की, तो इसलिए public bank में कार्यकुशलता और प्रबंधन में सुधार के लिए क्या किया जाएगा, सात सूत्री अभियान शुरू किया गया है। तो आइए पहले की हम बात करते हैं। जैसा कि ए से लिखा है मैंने क्या, अपॉइंटमेंट, क्या लिखा है मैंने ए से, अपॉइंटमेंट। क्या लिखा दोस्तों, अपॉइंटमेंट। तो अपॉइंटमेंट का मतलब क्या है भाई, कभी-कभी आप देखते होंगे कि सरकारी जो बैंक होते हैं या गवर्नमेंट सेक्टर होते हैं, सामान्यतः तो अब IBPS के एग्जाम्स होते हैं, बैंक पीओ के एग्जाम्स होते हैं, बैंक के एग्जाम्स होते हैं, तो उससे कर्मचारी जो है कि सेलेक्ट होके जाते हैं। लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत पारदर्शिता की कमी है। तो यहाँ पे क्या होता है कि हम पारदर्शी बनाना चाहते हैं नियुक्ति प्रक्रिया को, और कोशिश ये की जाएगी कि ये प्रबंधन और कार्यकुशलता को सुधारने के लिए हम प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों को इसमें प्रमोट करें, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के जो कर्मचारी होते हैं वो सामान्यतः बड़े डिसिप्लिन होते हैं, बड़े वेल मैनर होते हैं और किसी भी काम को बड़े नियम कायदों के साथ करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, NPA कम होने की एक संभावना बन जाती है कि ये जो कहते हैं ना कि, अ, अंडर टेबल, अंडर टेबल का मतलब क्या होता है कि आप मेज के नीचे से घूस दे के जो है कि अपना काम करा लेते हैं, तो इस तरीके के ये काम नहीं हो पाते हैं। तो पारदर्शिता होनी चाहिए पहली चीज़ तो, कि एग्ज़ाम कराइए, कंडक्ट करा के एग्ज़ाम के माध्यम से आप सेलेक्ट करिए लोगों को, या प्राइवेट सेक्टर के जो कर्मचारी हों उन्हें भी प्रमोट कर सकते हैं आप गवर्नमेंट सेक्टर में। उनके पास बहुत अच्छा डिसिप्लिन होता है और एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा होता है, वो मैनेजमेंट को देखते हैं कि कैसे हम टैकल कर सकते हैं, कैसे मैनेजमेंट को बेहतर कर सकते हैं। अगला देखते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसमें bank board bureau. Bank board bureau का मतलब क्या होता है, ये B B B bank board bureau, ये केंद्र सरकार के द्वारा, ये इंपॉर्टेंट इसलिए रहता है क्योंकि इसमें इंद्रधनुष में मिशन में केंद्र सरकार की भूमिका भी है। इसने एक स्वतंत्र या स्वायत्त एक संस्था स्थापित की, जिसमें क्या कहा जाएगा, ये स्वतंत्र या स्वायत्त जो संस्था होगी, ऑटोनॉमस बॉडी होगी, वो सार्वजनिक बैंक में एक बीओडी की नियुक्ति करेगी। क्या करेगी, उसकी सिफारिश करेगी, मतलब बीओडी।
बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, ध्यान देना बैंक ऑफ डायरेक्टर्स नहीं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे। और वो क्या करेंगे सामान्यतः, वो इन्हीं कर्मचारियों के लिए उपयुक्त प्रशिक्षण की व्यवस्था करेंगे और साथ ही साथ जो प्रबंधन स्तर के अधिकारी होंगे उनकी रिपोर्ट किसको देगी, सरकार को देंगे। यानी बताएंगे कि मैनेजमेंट के स्तर पे ये कर्मचारी कैसा काम कर रहा है, ये क्षेत्र की शाखा कैसी काम कर रही है, इस बैंक के लोग कैसे हैं। तो ये सारे के सारे प्रावधान bank board beureau के द्वारा किए जाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, bank board beureau इंद्रधनुष का सात सूत्री कार्यक्रम एक महत्वपूर्ण ब्यूरो है जिसकी स्थापना केंद्र सरकार द्वारा ऑटोनॉमस बॉडी के रूप में की जाती है। ये सामान्यतः क्या करती है कि सार्वजनिक बैंक में बीओडी की नियुक्ति की सिफारिश करती है और यही बीओडी उपयुक्त प्रशिक्षण की व्यवस्था भी करती है और मैनेजमेंट के स्तर के अधिकारियों की रिपोर्ट सरकार को देती है। अब आप कहोगे सर सरकार को क्यों देगी, क्योंकि भाई इसका गठन ही सरकार के द्वारा किया जा रहा है, इसीलिए देती है। अगली अगर हम बात करते हैं, अगली बात करते हैं तो देखिए कैपिटलाइजेशन, मैंने बताया था आपको NPA के रूप में जो है कि कैपिटलाइजेशन जो होता है वो कैसे होता है। मैंने कल की क्लास में बताया था, यानी लास्ट क्लास में, कि जब सरकार पर हम इम्पैक्ट देख रहे थे कि सरकार पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, तो वहाँ हमने ये देखा था कि सरकार को ही बैंक में फिर पैसे जमा करने पड़ते हैं, यानी अपने राजकोषीय घाटा को बढ़ाना पड़ता है। यानी जो पैसा कल्याणकारी योजनाओं में लगाया जाता, आम जनता के लिए सुविधाओं को बेहतर किया जाता, इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया जाता, लेकिन वो किसी वजह से NPA बढ़ जाने के कारण वो अधिक से अधिक करोड़ों अरबों रुपए जो है कि बैंक को देने पड़ गए और इस तरीके से सरकारी योजनाएं प्रभावित हो जाती हैं। तो ये भी आप मेंस आंसर राइटिंग में एक NPA के एक बहुत बड़े इम्पैक्ट के रूप में लिख सकते हो कि कल्याणकारी योजनाओं को कैसे प्रभावित कर जाती है। तो देखिए मैंने लिखा है कैपिटलाइजेशन, तो भाई कौन करेगा, गवर्नमेंट ही करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, सामान्य सी बात है, तो ये मैंने लिख दिया। ठीक है, अगला देखिए, देखिए बहुत बुलेटिन्स के रूप में मैंने बनाए हैं, यानी कि क्लू पॉइंट के रूप में, बहुत डिटेल या कहानी नहीं लिखवाई गई है। कहानी लिखवाना होता तो फिर आप लोग किताब पढ़ लेते, बहुत सारी किताबें मार्केट में अवेलेबल हैं, झिंगन की बुक है, लाल एंड लाल की बुक है, बहुत सारी बुक्स हैं, आपको भी पता है और मुझे भी पता है कॉम्पिटेटिव लेवल पर, लेकिन मैंने केवल सेलेक्टेड पॉइंट को चुना है और उन्हीं पॉइंट्स पे हम डील कर रहे हैं जहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना बनती है। अगला देखिए, डी से हम समझते हैं डी स्ट्रेसिंग। मैंने बताया था स्ट्रेस मतलब होता है तनाव, और जब तनाव से आपको कम किया जाएगा, तनाव मुक्त किया जाता है, तो बैंक स्वतंत्र होकर थोड़ा सा काम कर सकती है। सामान्यतः कैसे, तो कहा जाता है कि सरकारी जो परियोजनाएं होती हैं उन्हें लागू करने का दबाव क्या किया जाए, कम किया जाए। जैसे बहुत सारी योजनाएं होती हैं, वित्तीय समावेशन को बढ़ावा दिया जाता है और बहुत सारी योजनाओं में बीमा करने के लिए भी किया जाता है, बीमा के साथ साथ नए नए अकाउंट्स ओपन करने के लिए बहुत सारे और भी जो गवर्नमेंट पॉलिसीज़ होती हैं, जो योजनाएँ होती हैं, उनको लागू करने का दबाव बनाया जाता है बैंक पे। इससे क्या होता है कि बैंक अपनी कार्य प्रणाली में थोड़ा सा लचर लाता है, लचरपन मतलब एक ढीलापन लाता है और वो काम सही ढंग से नहीं कर पाता है। इसलिए डी स्ट्रेसिंग का मतलब होता है कि सरकारी परियोजनाओं को लागू करने का दबाव कम किया जाए।
ठीक है, पॉइंट समझ में आ रहा होगा आपको, शब्दों से ही आपको क्लियर हो रहा होगा अपॉइंटमेंट, बीबी यानी bank board beureau और कैपिटलाइजेशन और डी स्ट्रेसिंग। अगला है हमारा एम्पावरमेंट। अब बैंक को हमने डी स्ट्रेसिंग करेंगे तो भाई उसको सशक्तिकरण भी कर देंगे, अर्थात जब हम परियोजनाओं को लागू करने का दबाव कम करेंगे तो साथ ही साथ सरकारी हस्तक्षेप को भी न्यूनतम करिए। सरकारी हस्तक्षेप का मतलब क्या होता है, कहीं जो है कि सरकार के कोई जो व्यक्ति होते हैं, विधायक, मंत्री, सांसद या जो है कि उनके पीए, कर्मचारी, वो लोग क्या करते हैं कि जब किसी को लोन दिलवाना होता है तो बैंक में फ़ोन कर देते हैं कि हमारा आदमी है, ये हमारा आदमी है, आप इसको कुछ पैसे दे दीजिए। यानी अगर जब बैंक कहता है भाई इनका अकाउंट ठीक नहीं है, इनका क्रेडिट हमारे यहाँ ठीक नहीं है, ये पैसा ले जाते समय पर देते नहीं है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, डिफ़ॉल्टर की लिस्ट में है, लेकिन फिर भी सरकारी हस्तक्षेप की वजह से ये समस्या बनी रहती है। तो हमें क्या करना है, इस सरकारी हस्तक्षेप को न्यूनतम करना है। ये सारे के सारे प्रोविजंस इंद्रधनुष में है। मिशन तो देखने में बहुत आइडियल है, मतलब बहुत ही कह सकते हो कि ऐसा लगता है कि अगर इस पूरे प्रोजेक्ट को अगर लागू कर दिया जाए, इस मिशन को, सात सूत्री अभियान को, तो शायद NPA की समस्या काफ़ी हद तक कम हो जाए और वर्तमान स्थिति में जो सार्वजनिक बैंकों का निजीकरण किया जा रहा है, प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है, वो भी एक न करने की समस्या पड़े, मतलब उसको भी करना नहीं पड़ेगा और कहीं ना कहीं बैंकों की स्थिति में बहुत अधिक सुधार देखने को मिलेगा। लेकिन हम भी जानते हैं और आप भी जानते हैं कि समस्या व्यवहारिक स्तर पर जब इम्प्लीमेंट करने की आती है तो ये सारे आदर्श क्या होते हैं, बिखर के एक हो जाते हैं। कहते हैं ना कि भाई आदर्शों की बात करने में तो बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब उसे अपने ऊपर लागू करो या व्यवहारिक स्थिति में लाओ तो सारे आदर्श ज़मीन पर आने के बाद बिखर जाते हैं। ठीक है, हम अगली बात करते हैं फ्रेमवर्क। यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, थोड़ी सी ई होगा यहाँ पे। फ्रेमवर्क की अगर हम बात करें तो कर्मचारी एवं शाखाओं की परफॉर्मेंस के आधार पर, मान लीजिए कोई एसबीआई की बैंक है और उसकी एक शाखा मान लीजिए कहीं दिल्ली के किसी लोकल जोन में हो या लखनऊ के किसी लोकल जोन में हो, तो वहाँ के कर्मचारियों का परफॉर्मेंस कैसा है, उसकी शाखा कैसी परफॉर्म कर रही है, इसके आधार पर भी हम उसका एक फ्रेमिंग बना सकते हैं कि भाई किस तरीके से आपके कर्मचारी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, यहाँ की शाखा कैसी परफॉर्मेंस कर रही है, तो उसको हम रिवॉर्ड दे सकते हैं। इस तरीके से क्या होता है, उनका मोरल जो सपोर्ट होता है वो बढ़ाया जाता है और इस तरीके से वो क्या करते हैं, कहीं ना कहीं अपने मैनेजमेंट को, अपने प्रशासन को, अपने प्रबंधन को और एक तरीके से वो स्किल ओरिएंटेड होने के साथ साथ डिसिप्लिन के साथ भी रहते हैं। ठीक है, आखिरी हमारा लास्ट बात रहेगा गवर्नेंस। गवर्नेंस में कुछ ज़्यादा बताना नहीं है क्योंकि आप लोग बहुत विस्तार से भी जानते होंगे। सिंपल सी भाषा कह दें कि पारदर्शिता होनी चाहिए उसमें और जवाबदेहता भी होनी चाहिए। जैसे अगर कोई व्यक्ति या कोई मैनेजर या कोई कर्मचारी किसी गलत काम को करता है तो उसके लिए वही जवाबदेह होगा या मैनेजर होगा, ये चीज़ भी क्लियर कट होनी चाहिए। और किसी बैंक का अगर NPA लगातार बढ़ता जा रहा है तो उसके लिए जवाबदेहता और पारदर्शिता तय की जानी चाहिए और आरबीआई के द्वारा उसके अगेंस्ट कुछ कड़े एक्ट, कड़े काम कानून उठाने चाहिए, यानी कदम उठाने चाहिए, जिसको हम एक तरीके से प्रोविजनिंग भी कहते हैं, प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन यानी कि पीसीए भी कहते हैं। हम इसकी चर्चा भी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो ठीक है दोस्तों, आज का हमारा जो टारगेट था कि NPA से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ हमने पढ़ी, जिसको हमने रिकंस्ट्रक्शन, सॉरी रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ एसेट पढ़ा, राइट ऑफ एसेट पढ़ा, इन सब के बारे में डिटेल से समझा। और NPA के उपाय में हमने SARFESI Act 2002 पढ़ लिया, ARC जो एक कंपनी के रूप में काम करती है जिसको अब समाप्त कर दिया गया है, और साथ ही साथ हमने DRT भी पढ़ा। अगर DRT से आप खुश नहीं हैं तो DRAT यानी कि DRT debt recovery appellate tribunal में आप कर सकते हैं अपील। और वहीं RDDBIF में संशोधन किया गया और अब मामला जो क्षेत्र है, बैंक का क्षेत्र है, वहाँ पे दायर होगा, न कि ऋणी के निवास स्थान पर। फिर हमने पढ़ा इंद्रधनुष। इंद्रधनुष में मैंने 7 सूत्री अभियान को ए बी सी डी के क्रम में लिख दिया है। ए से अपॉइंटमेंट, बी से bank board beureau, और सी से कैपिटलाइजेशन, डी से डी स्ट्रेसिंग, और ई से एम्पावरमेंट, एफ से फ्रेमवर्क और जी से गवर्नेंस। अब दोस्तों हम नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, insolvency bankruptcy code पढ़ेंगे, Para Bank पढ़ेंगे, प्रोजेक्ट सशक्त पढ़ेंगे और पीसीए प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, नेक्स्ट क्लास में भी आप लोग तैयार रहिएगा, हम लोग IBC पढ़ेंगे। और इसी के साथ क्लास से हम विदा लेना चाहेंगे और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और अपने फीडबैक बताते रहिए और अपने सुझाव भी दीजिए कि हाँ सर आप इसमें कुछ और भी एडिट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।